पे आगे अभी कौशिक महल की तरफ, जिसकी एंट्री वहाँ पर है। हम लोग अभी ऑटो पकड़ के आए हुए हैं। ओके, एक वीरान सा गांव लग रहा है, जो खंडर बिल्डिंग्स वहाँ पर है और छोटे मोटे आप देख सकते हो जो मकाने हैं जो लोगों के, आप देख सकते हो किस तरीके का है। ओके, बहुत ही मतलब वैसे लो ग्रेडेड एरिया लग रहा है यहाँ पर। तो कौशिक महल, तो कौशिक महल की एंट्री में आप यहाँ पर देख सकते हो जो पिलर से बना हुआ है, जो एंट्री यहाँ पर है, अंदर है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के अंदर ये प्रिजर्व किया गया है, जिसके बारे में वहाँ पर लिखा हुआ है। कुछ डिटेल्स यहाँ पर अपने भाई लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं।
Built in the 15th century to the
Kaushik Mahal
Similar, similar
Sultan of Malwa.
बोलो।
symmetrical measurement architecture built in beautiful Afghani style. This mahal contains three
तो एंट्री करते हुए हम लोग आगे बढ़ रहे हैं अभी। ओके, काफ़ी अच्छा, चलो बढ़िया। तो काफ़ी अच्छा मैदान यहाँ पर है जो घूमने फिरने के लिए। और जो चीज़ें हैं जैसे हम डिटेल में देखा हुआ थ्री फ्लोर है। ओके, और अफगानी स्टाइल की बनावट है और सिमेट्रिकल है। मतलब अगर आप चारों दिशाओं से देखोगे, अगर आप चार क्वाड्रेंट्स इसके बनाएंगे तो सारे क्वाड्रेंट्स एक जैसे नजर आएंगे। ये देखो क्या शानदार नज़ारा है। मतलब ये मान लो एक दो तीन, ओके, अगर इमारतों का अगर हम तोड़ेंगे ना तो बराबर ही नजर आएंगे, कोई भी डिफरेंस नहीं लगने वाला है इसमें। टू पार्ट्स है, देखो ये देखो आप देख सकते हैं यहाँ पे टू पार्ट्स, ये तीन चार वाला माल है, उस तरह भी चार है, इस तरह चार है। तो अगर बीच में से आधा बनाओगे तो हाँ फोर क्वाड्रेंट्स ही बनेंगे ये वाले। ये पॉइंट है जो कटिंग वाला है, जो अगर कटेगा तो क्वाड्रेंट बनेंगे। मतलब यहाँ पर अगर कटेगा ऐसे, यहाँ से और यहाँ से, तो मतलब चार पीस जो बनेंगे, एक ये वाला पीस, जो दूसरा पीस, तीसरा पीस और चौथा पीस, एक जैसा ही है, एक जैसा नजर आएंगे, कोई भी डिफरेंस यहाँ पे होने वाला नहीं है। तो ऊपर का जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें भी ऐसे ही कोई बनावट थी होगी मेरे ख्याल से, वो टूट के गिर गई, गिर चुका है, है ना, वो गिर चुका है, देख लो यहाँ पर भी गिर चुका है, खंडर हो चुका है सारी चीजें। तो ये वाला हिस्सा है, वो वाला हिस्सा है, उसके अलावा यहाँ पर भी वो चीजें गिर चुका है, खाली है पूरा। ऊपर की तरफ से चलते हैं दोस्तों, जो यहाँ से जाने के लिए रास्ता है हमारे पास, तो हम लोग ऊपर चढ़ के अभी मैं आ चुका हूँ फर्स्ट फ्लोर पे। आप देख सकते हैं ये वाला फर्स्ट फ्लोर है। ओके, शानदार नज़ारा जो आपको यहाँ पे दिख रहा है। ओके, कहीं पर भी देखो आपको एक जैसा ही नजर आएगा, कोई डिफरेंस नहीं इसमें महसूस होने वाला है। मैं यहाँ पर हूँ भाई, यहाँ पर हूँ, आ जाओ ऊपर आ जाओ। और जो उसके ऊपर भी अगर मैं जाऊंगा, ये मैं जा रहा हूँ थर्ड फ्लोर पे। ओह सही में काफी ऊपर है। और यहाँ से भी अगर आप देखोगे तो आपको ये भी सेम टू सेम नजर आएगा, कोई चेंजेस नहीं है। हाँ, बट डिफरेंस ये है कि जो चीज़ें हैं जिसके ऊपर जो चीज़ें बने हुए हैं वो टूटे पड़े हुए, ये देख लो, ये टूटा हुआ है। उसके ऊपर भी मेरे ख्याल से फोर्थ फ्लोर था, बट कोई मतलब नहीं इसके ऊपर चढ़ के, क्योंकि इसके ऊपर कुछ है भी नहीं है, सब खत्म है।
यस, कहाँ है रिजनो? आजा। ओह, फाइनली मैं यहाँ पे सबसे ऊपर पहुँचा हूँ, आप देख सकते हो। इसके ऊपर शायद कुछ नहीं होगा, वो चीज़ें जो बने हुए आप देख सकते हो। यहाँ पर एक लाइटनिंग एक खम्ब रखा हुआ है जो इस पुरातत्व को बचा के रखे लाइटनिंग से। उसके आसपास जाना भी खतरनाक है दोस्तों। और ये जो हाईवे है, जिस अभी जिस रास्ते से हम अब आए थे, हमारी गाड़ी कहीं वहीं पर ऑटो उधर कहीं खड़ी है। हाईवे है, सीधा सीधा जाता है। अपने भाई लोग उल्लू बना देते मैं उधर ए! <laughs> क्या कर रहे हो वहां पे? <laughs> क्या मैं ऊपर से आ गया, उधर से ऊपर है, ऊपर से उधर से आ गया, मैं ऊपर से चढ़ के आ गया। उधर नहीं, उधर नहीं, उधर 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 से, पीछे तरफ से, पीछे पीछे जिनो। तो दोस्तों अभी हम जा रहे हैं खटी घाटी की तरफ। तो घाटी का मतलब समझ लेना, खटी का मतलब है खटा हुआ एक रास्ता, घाट को काट के बनाया हुआ रास्ता। उसके बारे में डिटेल में आपको बता देता हूँ, पहले आप देख लीजिए कैसा है। ये रास्ता जो जा रहा है ऊपर घाट की तरफ से, थोड़ा ऊंची इलाका है। और यहाँ पे एक बोर्ड भी नजर आ रहा है सामने, जो आपको मैं दिखाने वाला हूँ, खटी घाटी सेंट्रली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट, ये देख सकते हो आप यहाँ पे। और ऐसा है दोस्तों खटी घाटी, ये देखो यहाँ से हम निकल पड़े और ये पूरी की पूरी घाटी है जिसको काटा हुआ है। और मुझे नहीं लगता कितना आसान था ये काटने के लिए, क्योंकि शानदार तरीके से इतना बड़ा पत्थर को, इतना बड़ी घाटी को काटना नामुमकिन है दोस्तों। और ये जो हुआ है एक रात के अंदर बाबर की आर्मी ने, बाबर की आर्मी ने एक तोप लाने के लिए, जो कैनन है उसको लाने के लिए इस घाटी को काट के इस तरीके से बना हुआ है। शायद हो सकता है कि ये जो दरवाजा है बाद में बनाया होगा, उसके बाद कैनन लाने के बाद, क्योंकि उससे पहले तो एक कैनन को लाने के लिए दरवाजा की जरूरत थी, क्योंकि इतना बड़ा जो अगर ऐसे ही घाटी में अगर बना सकता है, इतना बड़ा दरवाजे की जरूरत नहीं थी, जितना बड़ा एरिया की जरूरत नहीं थी। कैसा लगा?
नहीं, ये तो कटा है, ये बाद में बना है,
हाँ, ये बाद में उसको दरवाजा बना दिया है।
Welcome entering के लिए बनाया है।
वाश,
इसके बाद में हुआ ये सब चुनाई वगैरह दिख रहा है, ये बाद में हुआ, ये चक्कर लगा हुआ है, ये बाद
हाँ, बाद में हुआ ना,
हाँ
में हुआ, ये काटा गया पहले।
पूरा पूरे पहले काट दिया है। और क्या गजब का काटा हुआ है यार, मजेदार है यार, कसम से देखो शानदार है, कमाल के तरीके से काटा हुआ है, मस्त। तो जो यहाँ पे डिटेल्स है यहाँ पे इंग्लिश में कटी घाटी के बारे में जो आपके सामने यहाँ पे दर्शाया गया है, प्लीज़ आप इसको पॉज करके देख लीजिएगा। साथ ही साथ में यहाँ पर हिंदी में भी है जो आपके सामने है, देख सकते हो आप। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो बड़ा सा एक पिलर का टाइप का, मतलब इस तरीके से एक चौक में, सॉरी ये जो सर्कल में जिसको काटना भाई साहब एक नामुमकिन चीज़ है। साथ में यहाँ पर भी ऐसा ही है। भैया कुछ दिखा रहा है मुझे। अच्छा रास्ता है ऊपर जाने का, हम ऊपर भी जा सकते हैं।
तो साहू भैया हमारे साथ है <laughs> जो हमारे ऑटो में लेके आए हुए हैं और हमें ऊपर दिखाने के लिए लेके जा रहे हैं। जो रास्ता बनाया हुआ है इस पहाड़ी के ऊपर, तो हम इसके साथ ऊपर चलते हैं। काफ़ी ऊंचा है यार, 89 फीट ऊंचाई की बात है। जिस तरीके से आपने अभी वो फलक पे देखा होगा जिसकी सारी डिटेल्स ये देख लो, वाह जबरदस्त है।
chanderi का सीन देखेगा।
ये chanderi है, chanderi नगरी। आप देख सकते हो chanderi का किला वहां पर मौजूद है और ये रास्ता है, तालाब है वहां पे और chanderi की सिटी है सामने। तो हमारे भैया लोग यहाँ पर है, आ जा रहा है। काफी ऊंचा है, काफी ऊंचा, और भी ऊपर जा सकते हैं दोस्तों। दोस्तों इसको अगर आप देखोगे ना, इसका टेक्सचर को देखोगे ना, क्लियरली मेंशन होता है यहाँ पे, समझ में आ जाता है कि इसको चैनी हथौड़े से मारकर इस पहाड़ को काटा गया है। और ये जो चीज़ है 89 फीट और जो चौड़ाई है 139 फीट की चौड़ाई है। भाई साहब इतना बड़ा पहाड़ को काट के एक रात के अंदर क्लियर करना नामुमकिन है यार। पर जो चीज़ पहले ज़माने के जो लोग थे, कमाल के है, कारीगर है, इतना बड़ा एरिया को उन लोगों ने क्लियर करना मतलब वाह गजब है।
ऐसे ऐसे खींचना ना तो दरवाजा खोलता देखो, हमारे पास इतना ताकत नहीं है ना, उसमें ऐसे ऐसे खींचना
<laughs> हाँ क्या खींचना? <laughs>
तो दरवाजा खुल जाता था।
अच्छा ये जो पकड़ के खींचना। <laughs>
इधर तो होता था, इसके लिए तो लगाया वो।
सो, मैं यहाँ से दोस्तों ऊपर आ चुका हूँ। जो रास्ता अभी जो आपने देखा था उसके ऊपर अपने भाई लोग यहाँ पर होंगे। ओ
अरे यार तू फालतू काम मत कर ले यार।
<laughs> कितने फीट ऊंचाई पर हूं बताओ अभी मैं?
91 फीट,
Eight ninety feet, ninety feet,
91 feet
दो सौ फुट कहाँ पे? ये तो पूरा नब्बे फुट का है ना, ये
92 फीट।
नब्बे फुट का ऊंचाई पर है। गजब है, जबरदस्त इलाका है। सो दोस्तों हम लोग अभी पहुंचे हैं रामनगर महल, जो एक पुरातत्व के अंडर आता है। और आप देख सकते हो किस तरीके से नजर आता है ये वाला पुरानी सी एक हवेली, एक खंडर इलाका जो पेड़ पौधों से घिरा हुआ है और काफी सुंदर नज़ारा तो है, ठीक है, पर कितना अच्छा है, कितनी कैसे इसको बचा के रखा हुआ है, ये एक बड़ा क्वेश्चन है। ठीक है, देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर। और इस पेड़ों को देख सकते हो आप, जो पुराने ज़माने में इसको बनाया हुआ, पता नहीं है अभी बनाया है पता नहीं है, और वैसे देखने के लिए बहुत पुराना नज़ारा तो आ रहा है। पेड़, आम के पेड़ बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर है और बहुत ही पुराना खंडर महल है वैसे देखा जाए तो। ठीक है, अपने भाई लोग अंदर ऑलरेडी आ चुके हैं और मैं यहाँ से इसको कैप्चर करने की कोशिश कर रहा हूँ। देख सकते हो कलाकारी जो है यहाँ पर, ये महल। यस सर, हो सकता है कि पुराने ज़माने में जो राजा महारानी जो लोग यहाँ पर आए जाते थे।
वो पहाड़ से पानी उठाएगा। वो नाल इधर गया है।
ओ तेरी।
क्या कह रहे भैया?
वो पानी डल, पानी ये है ना वो पाइप डल गया है। वो पानी उठाएगा इधर से।
अच्छा अच्छा यहाँ से पानी उठाया जा रहा है।
बहुत बड़ा बड़ा पाइप डाला हाँ।
हाँ वो पहाड़ की तरफ़ उस तरफ़ वो टैंक बना हुआ है ना?
हाँ।
ठीक है वहाँ पर एक देखो मछुआरों के बोट भी रखी हुई है और ये जो एक ऐसी जगह है जहाँ पे मतलब खड़े होके शाम का सुंदर नज़ारों को टहलना है सही में बढ़िया देख सकते काफ़ी सुंदर इलाका है देख सकते हो आप।
और राजा रानी ना इधर टहलने आते थे घूमने आते थे।
समझ सकते हैं राजा रानी क्या करते हैं।
तो मान लो तो मान लो यहाँ पे शाम का वक्त बिताने के लिए बहुत सुंदर जगह है ये पानी का किनारा है और खुली जगह है तो हवा जब आती है तो आपको पता है कितना अच्छा महसूस होता है। अच्छी बालकोनी है यहाँ पर अर्जुन सर मज़े ले रहे हैं। <laughs> काफ़ी सुंदर है। सो, हम लोग यहाँ से भी ऊपर जाएँगे तो इस एरिया से यहाँ पर एक छोटा सा एक दरवाज़ा है। वाह जबरदस्त तरीके से ऊपर आ गया। ओ भाई साहब अरे जबरदस्त है यार ये। Much better place than the ground floor वाह ये तो और सुंदर है क्योंकि ऊँची जगह है और मजेदार है। मजे ले लो भैया मजे ले लो। काफी सुंदर है वाह।
वाले का रे?
नीचे बर्ड वीविंग भी यहाँ पर हो सकता है दोस्तों और काफी अच्छा नज़ारा भी यहाँ पर है।